दोस्तों जय भीम। आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV. Doctor Baba Saheb Ambedkar की 129वीं जयंती इस वर्ष हम लोग भीम जयंती 2020 के नाम पर मना रहे हैं और ये भीम जयंती टोटल डिजिटल जयंती होगी। ये डिजिटल जयंती क्यों होगी? इसका कारण है कि इस बार हमें सड़कों पर नहीं निकलना है, रैली नहीं करनी है, कैंडल लाइट रैली नहीं करनी है, बाइक रैली नहीं करनी है, छोटी और बड़ी किसी भी प्रकार की रैली रास्तों पर आकर हमें नहीं करनी है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि हमें 13 अप्रैल को जिस तरह से हम आतिशबाजी करते हैं, घर से निकलते हैं, चौक पर आते हैं या फिर केक कटिंग का कार्यक्रम भी होता है, क्योंकि हम आदरांजलि अर्पण करते हैं इस महामानव को, लेकिन इस बार ये सब भी हमें नहीं करना है। ना हमें बाहर आना है, ना आतिशबाजी करनी है सड़कों पर आकर, ना हमें केक को काटना है। आप सब लोग इस बात को समझ सकते हैं क्योंकि आप उनकी संतान हैं जिन्होंने इस देश का संविधान लिखा, जिन्होंने इस देश को कानून दिया और इसी कानून के तहत धारा 144 लगी है। क्यों लगी है इसके बारे में जानकारी देने की ज़रूरत नहीं, फिर भी बताते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया भर में कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस का जो संक्रमण है वो पूरी दुनिया में संक्रमण फैला है और ये ऐसा संक्रमण है कि एक आदमी से दूसरी आदमी की ओर ये वायरस संक्रमित होता है। यानी एक आदमी जो इस वायरस से संक्रमित हो वो जाने अनजाने में 10 लोगों को संक्रमित कर सकता है, 20 लोगों को संक्रमित कर सकता है। ऐसे कई उदाहरण हैं कि एक पेशेंट जो हॉस्पिटल में आया है और उस पेशेंट जो पॉजिटिव था उसके वजह से हॉस्पिटल के डॉक्टर्स, नर्स, स्टाफ सब सबको कोरोना से बाधा हुई है। इसलिए हम देख सकते हैं कि इस वायरस के संक्रमण से बहुत लोगों की जान जो है हम जोखिम में डाल सकते हैं। अब बात रही भीम जयंती की, कि हमारी तो परंपरा रही है कि हमने भीम जयंती रास्तों पर उतर के मनाई है, हमने ढोल बजाए हैं, हमने ताशे बजाए हैं, हमने हवा में जो है आतिशबाजी की है, हमने फूल फेंके हैं। हम सब लोग हर शहर में, भारत के या दुनिया के हर शहर में जहाँ जहाँ भी बाबा साहब की प्रतिमाएं हैं, पुतले हैं, पंचशील के झंडे हैं या विहार है, बुद्ध विहार है, हमारी सार्वजनिक अभ्यासिका है, लाइब्रेरी है, या ऐसी कोई भी जगह जहाँ पे हम इकट्ठा होते थे, हमारी परंपरा रही है कि हम यहाँ इकट्ठा हुए हैं और ज़ोर शोर के साथ हमने बुद्ध जयंती मनाई है, भीम जयंती मनाई है। लेकिन इस बार हम लोग ये सब नहीं करेंगे क्योंकि हम सुज्ञ नागरिक हैं, इस देश के कानून को मानने वाले नागरिक हैं, बाबा साहब को मानने वाले नागरिक हैं और बुद्ध की करुणा, मैत्री, अहिंसा को मानने वाले लोग हैं। इसलिए हमें इस भीम जयंती को जो 14 अप्रैल को आती है, ना हमें बुद्ध विहार में इकट्ठा होना है, ना झंडे के पास इकट्ठा होना है, ना प्रतिमाओं के पास इकट्ठा होना है, ना लाइब्रेरी में, ना अभ्यासिका में हमें इकट्ठा होकर ये भीम जयंती बिल्कुल नहीं मनानी है। तब ये प्रश्न खड़ा हो गया कि अभी भीम जयंती कैसे मनाएंगे, कैसी मनाई जाती है डिजिटल भीम जयंती। हम आपको बता दें डिजिटल भीम जयंती कैसे मनानी है। अमूमन हम फेसबुक, व्हाट्सएप और जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं उस पर एक्टिव है, तो हम उस पर एक्टिव रहकर इस भीम जयंती को मना सकते हैं। हम हमारी जो डीपी होती है उस पर बाबा साहब के विचार और बाबा साहब की वीडियोस और बाबा साहब की फ़ोटो लगाकर इस जयंती को मना सकते हैं। हमें बाहर नहीं निकलना है। हम फेसबुक पर आ, संदेश दे सकते हैं लोगों को। जैसे इस वक्त मैं आपको AWAAZ INDIA TV पर संदेश दे रहा हूँ, वैसे संदेश आप अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर सोशल मीडिया, चाहे व्हाट्सअप हो, चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे ट्विटर हो, चाहे फेसबुक हो, जो भी सोशल प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते होंगे उस पर इस तरह के बधाई संदेश आपको देने हैं। आपके घर में कोई भी एक्टिविटी हो रही है, जैसे आप बुद्ध वंदना कर रहे हैं, बाबा साहब के बारे में फैमिली में घर में रहकर ही कुछ बातें हो रही है, तो ऐसे वक्त में ये जो वीडियोज़ है इसको आप अपलोड कर इसको भी आप भीम जयंती डिजिटल मना सकते हैं। आपके घर में अच्छी रंगोली आपने लगाई हो, रोशनाई की हो, मोमबत्तियाँ जलाई हो बुद्ध बाबा साहब के फ़ोटो के आगे, तो उसको भी आप वीडियो करके, फ़ोटो करके आप फेसबुक पर अपलोड करके अपनी आदरांजलि मना सकते हैं। हम आपको बता दें कि ये ट्रांसफ़र होने वाला संक्रमण है कोविड नाइन्टीन का, कोरोना का। आप बाहर निकलेंगे, आप मिठाइयाँ बांटेंगे, आप पेड़े बांटेंगे, आप फूड पैकेट्स बांटेंगे और अचानक ही ऐसा हो कि आप पॉजिटिव होके घर में आ गए और आपके घर वालों को भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, इसलिए ऐसा ना करें। मेरे जो नौजवान हैं उनको भी मैं संदेश देना चाहूँगा कि हम लोग टिकटॉक के वीडियोस बनाते हैं, डॉक्टर अंबेडकर, बाबा साहब, बुद्ध, फुले अंबेडकर, इन सब के टिकटॉक पर वीडियो बनाते हैं। आप टिकटॉक पर वीडियो बनाएं, आदरांजलि अर्पण करें, श्रद्धा सुमन अर्पण करें, संविधान के प्रति, बाबा साहब के प्रति, बुद्ध धम्म के प्रति आदर व्यक्त करें। लेकिन मैं आपको विनती करता हूँ कि आप इस तरह के कोई वीडियो ना बनाएं टिकटॉक पे या फेसबुक पे या व्हाट्सएप पे या इंस्टाग्राम पे, जिसमें आप ये कहें कि हमको जय भीम वालों को संक्रमण नहीं हो सकता है, हमारे हाथ में तो पंचरंगी ध्वज है, हमारे हाथ में नीला झंडा है, हमको संक्रमण नहीं हो सकता है, हम तो बाहर निकलेंगे निकलेंगे, हम बाहर निकल के मनाएंगे। बिल्कुल ऐसे वीडियो ना बनाएं।
इस तरह के वीडियो बिल्कुल ना बनाएं जिसमें आप आह्वान कर रहे हो कि एकत्र आ जाओ, बाहर निकलो, हम जय भीम वालों को कुछ नहीं हो सकता है। कृपा करके नौजवान इस तरह के वीडियो बिल्कुल भी ना मनाए और ना बनाए और ना ही इसको अपलोड करें, क्योंकि इससे एक दुष्परिणाम हो सकता है कि लोग बाहर निकल सकते हैं और संक्रमण हो सकता है। बुद्ध धम्म का एक बहुत बड़ा विचार है। बुद्ध कहते हैं स्वयं भी जियो और दूसरे को भी जीने दो। हम बोलते हैं ना, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सबका कल्याण हो। तो इस भीम जयंती में सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, घर में ही रहे, आदर व्यक्त करें। हम आह्वान कर रहे हैं AWAAZ INDIA TV की ओर से कि AWAAZ INDIA TV सुबह 10 बजे बुद्ध वंदना, धम्म वंदना, संघ वंदना और रतन सुत्त का पठन लाइव करेगी स्टूडियो से ही। आपसे विनती है कि हम सब इकट्ठा होकर एक ही टाइम पर इसका गुंजन करें, इसका पठन करें, इसको बोले घर में बैठकर, सामूहिक रूप से दूर दूर बैठकर टीवी शुरू करें, AWAAZ INDIA TV उसके सामने 10 बजे बैठे और, अ, पूजनीय भंतेगण और AWAAZ INDIA TV पर ये बुद्ध वंदना, धम्म वंदना, संघ वंदना, करणीय सुत्त, रतन सुत्त, इस सब का पठन होने वाला है। तो सामने बैठ के आप पठन करें, रास्ते पर कोई नहीं दिखा देगा, लेकिन जब आप पठन करेंगे तो इसकी ध्वनि, इसकी मंगल ध्वनि रास्तों पर आएगी। जैसे बुद्धं शरणं गच्छामि। अपने घर में, आपके बस्ती में हजारों लोग अपने अपने घर में बैठकर, टीवी के सामने बैठकर, AWAAZ INDIA TV के सामने जब इसकी गुंजन करेंगे तो इसकी जो ध्वनि तरंगे हैं वो बाहर निकलेगी और रास्तों पर ये ध्वनि उन्माद होगा, ध्वनि सुनाई देगी। ये बाबा साहब को आदरांजलि होगी। AWAAZ INDIA TV इस वक्त इस भीम जयंती में डिजिटल स्पर्धाओं का आयोजन कर रहा है, जिसमें शुमार है भीम बुद्ध गीत स्पर्धा, निबंध स्पर्धा, वक्तृत्व स्पर्धा, चित्रकला स्पर्धा। आप इसमें घर बैठ के ही सम्मिलित हो सकते हैं। कैसे सम्मिलित होंगे? आप भीम बुद्ध गीत गाकर, चाहे वो कराओ के साथ रहे या संगीत के साथ रहे, ट्रैक पर रहे या कीबोर्ड पर रहे, तबले के साथ रहे, बांसुरी के साथ रहे, आप इसे अपने मोबाइल कैमरा पर या कैमरा होगा आपके घर में, उस पर रिकॉर्ड कर हमें भेज सकते हैं। नीचे आप देख रहे होंगे जो नंबर चल रहे हैं, जो ईमेल आईडी आपको दी गई है, उस पर आप इसको अपलोड करके, शेयर करके भेज सकते हैं। आप देखिए नीचे एक व्हाट्सअप नंबर चल रहा होगा और एक ईमेल आईडी भी चल रहा होगा, इस पर आप इन वीडियो को भेजिए। इसमें जो स्पर्धक हमारा जो पैनल है, इसमें पहला, द्वितीय, तृतीय क्रमांक देगा। पहला क्रमांक जो होगा वो पाँच हज़ार रुपये का बख्शिश होगा, दूसरा तीन हज़ार रुपये का और तीसरा दो हज़ार रुपये का। और पंद्रह लोगों को कॉन्सलेशन प्राइस एक एक हज़ार रुपये का हमारे तरफ से, यानी AWAAZ INDIA TV और doctor Baba Saheb Ambedkar engineer association Banai की ओर से ये पारितोषिक दिए जाएंगे। इसके अलावा आप निबंध स्पर्धा में सम्मिलित हो सकते हैं, उसका भी जो सब्जेक्ट है आपको नीचे स्क्रॉल पर दिखाई देगा।
उसको आप निबंध को मोबाइल पे शॉर्ट करके पीडीएफ फाइल बना के लिख कर पीडीएफ फाइल बनाकर उसको भी व्हाट्सअप कर सकते हैं। उसके साथ वक्तृत्व स्पर्धा भी होगी, जो आप वक्तृत्व देंगे, जिस तरह से गाने को आपने रिकॉर्ड किया था उसी तरह से आपके वक्तृत्व को भी आपको रिकॉर्ड करना है और इस व्हाट्सअप नंबर पर ईमेल पर भेजना है। आपका बच्चा, आपके बच्चे या आप जो चित्र निकालेंगे इस विषय पर, महापुरुषों के इस कार्य पर, जीवन कार्य पर, उसको आपको कैमरा में कैद कर यानी उसका फ्लैश फोटो कर उसको भी इस नंबर पर भेजना है। हमारा पैनल उन चित्रों को देखेगा और उसमें भी आपको पारितोषिक दी जाएगी। तो ये उपक्रम है, इसमें लाखों की संख्या में आप घर बैठे ही सम्मिलित हो सकते हैं, बख्शिश जीत सकते हैं और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर इनको जो है आदरांजलि अर्पित कर सकते हैं। मैं आपको फिर से एक बार आह्वान करता हूँ कि आप घर से ना निकले। इस बार की भीम जयंती घर में ही होंगी, घर से ही हम बाबा साहब को आदरांजलि अर्पण करेंगे और देश की, समाज की जो परिस्थितियाँ आगे बढ़ेगी, घर से निकलना है नहीं निकलना है, लॉकडाउन जाएगा नहीं जाएगा, उसके बाद हम तय करेंगे एक तारीख लेकर कि किस दिन हमें इस तरह के जो सामूहिक कार्यक्रम हम करते थे कब करना है। लेकिन अभी नहीं, जब सरकार घोषणा करेगी लॉकडाउन की या धारा 144 हटेगी, उसके बाद हम सामूहिक रूप से जैसे करते आ रहे हैं, भीम जयंती बुद्ध जयंती मनाते आ रहे हैं, हम मनाएंगे, लेकिन अभी हमें नहीं मनाना है, घर में ही रहना है, रास्तों पर नहीं निकलना है। यही AWAAZ INDIA TV की ओर से आपको आह्वान है। जय भीम, जय बुद्ध, जय प्रबुद्ध भारत।